क्या आप भी अपने गूगल फोटो पर बैंक अप किया हुआ फोटो देखना चाहते हैं पता करना चाहते हैं कि कौन सा फोटो मेरा गूगल फोटो पर बैंक अप है तो आईए इस वीडियो में जानते हैं क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बात आऊंगा गूगल फोटो पर बैक आप किया हुआ फोटो कैसे देख सकते हैं या फ़ता कर सकते हैं इस वीडियो को पूरा देखिए Google Photos में आपने बैक आप फोटो किया हुआ है देखना चाह आते हैं तो दो तरीके हैं पहले तरीके में आपको अपने phone में Google का Photoshop को open करना है चले मैं photos app open करता हूँ आपको भी खोज कर open करना है इसकी बद आप यहाँ देखेंगे कई सरी photos होएंगे जो आपने अरुतक खेंचा होगा या वीडियो बनाया होगा इन्हीं में से कुछ ऐसे photos है जो आपका bank up है देखना चाहते हैं पता करना चाहते हैं तो आईए जानते हैं आसान है आपको यहाँ दिख रहा होगा यह photos है mobile का यह photo bank up नहीं है असान तरीका है अब आपके मन में सवाल होगा आपने कैसे बता दिया तो जोस्तों मैं आपको बता दिए जो photo bank up होंगे इस तरह का icon होगा राइट का photo के दाहिने और में आप यहाँ देखिए इस photo में 5 photo है 5 photo में कहीं पर भी नहीं है तो यह photo नहीं है bank up अगर आप 20 star से जनना चाहते ही तो आप इस photo पर click करेंगे टेक करने के बता आपको इस तरह करना है इस तरह करेंगे तो आपको यहाँ मिल जागा photo का details में यहाँ पर कहीं पर भी photo bank up नहीं है अगर bank up होता तो लिखा हुआ आता bank up और जो MB होगा वो आ जाता यहाँ पर नहीं है अब चलिए जानते हैं जो bank up photo हो कैसे देखते हैं यहाँ इस तरह करना है इस तरह करते हैं तो कई सारे photos होएंगे जो आपने अभी तक bank up किया हुआ रहेगा यहाँ देखी यह photo है यह photo bank up है अब आप कहोगे कैसे आपने बता दिया तो आपको बता दू photo देखी photo के right में दिख रहा होगा एक icon होगा यहाँ देखिए राइट का आपको यहाँ दिख रहा होगा आप और भी विस्टार्ट से जानना चाहते हैं तो आपको इस पर क्लिक करने के बद आपको यहाँ क्या करना है photo का details को देखना है इस तरह करेंगे तो आपके समने आजएंगी details आप यहाँ देखिए इस तरह आप देख सकते हैं अब चलिए दूसरे तरीके में क्या करना है आपको अपने phone में फिर से आपको photos app को open करना है इसके बद उपर में profile photo है आपको यहाँ क्लिक करना है इसके बद manage your google account पर क्लिक करना है अगर आपने कोई दूसरा Gmail पर बैंक आप किया हुगा है तो आप यहाँ Gmail को change कर लेंगे otherwise आपको यहाँ manage your google account पर क्लिक करने के बद आपको यहाँ दिख रहा होगा इस तरह से आजाए तो data and privacy पर क्लिक करना है जैसे आप यहाँ क्लिक करते हैं कही सारी options आजाते हैं उपर करना है उपर करते हैं तो आपको यहीं पर एक option मिल जाएगा आप यहाँ देखे मैं आपको दिखा देता हूँ Apps and Services आपको यहाँ दिख रहा होगा जिसमें Google Play, Photos, YouTube वेगर आया है तो आपको यहाँ क्या करना है इस पर क्लिक करना है इस वाले icon पर जैसे आप यहाँ क्लिक करते हैं आपके सामने इस तरह से आजाएंगे और सभी Apps, Service आजाएंगे जो Google का होगा आप यहाँ देखे मैं आपको दिखा देता हूँ उपर करना है उपर करते हैं तो आपके सामने आजागा आप यहाँ देखे फोटोज एप है और हमने जो फोटो बैंक अप किया है उसका quantity 434 से आप यहाँ देखे अगर आप देखना चाहते हैं तो आपको इसी पर क्लिक करना है जैसे आप यहाँ क्लिक करते हैं आपके सामने वो सभी फोटोज आजाएंगे जो आपने बैंक अप किया हुआ रहेगा जैसे का हमने आपको पहले ही दिखा दिया यह सभी फोटोज बैंक अप है आप यहाँ देखे और यह भी फोटो हमने दिखाया था कि यह bank up photo है हमने आपको दिखाया था आप यहाँ क्लिक करके download गगरा करना चाहते हैं या आप बिस्टार्ट से देखना चाहते हैं तो आप यहाँ आई आइकन पर क्लिक करने के बाद देखेंगे तो आपके समय आजएंगे जो bank up photo है यहाँ पर details में आजएगा bank up 3MB आप यहाँ देखिए यह सभी photo bank up है और भी देखना चाहते हैं तो आपको यहाँ open करने के बाद आप अपने photo को chain करेंगे सपोज एक और photo को दिखा आता हूं क्योंकि believe होना जरूरी है आप यहाँ देखिए यह photo है यह भी photo bank up है इस पर click करना है आई icon पर click करने के बाद आप यहाँ देखिएगा bank up लिखा हुआ है और अगर download करना चाहते हैं तो आप इस पर click करके download कर लेंगे एक एक photo को download करना चाहते हैं तो आप इस पर click करके three dot पर click करेंगे इसके बाद आप इसे आसानी से डाउलोड भी कर सकते हैं, डाउलोड का बटन है, आप इस पर क्लिक करके डाउलोड कर सकते हैं, तो इस तरह आप आसान से गूगल फोटो में बैक अप किया हुआ फोटो आप आसान से देख सकते हैं, हमने दो तरीके से बता दिया है, दोनों तरीके आसान है, इन दोनों तरी से आप पता कर सकते हैं या देख सकते हैं तो मैं आसा करता हूं कि आपको यह विडियो भगाती पसंद आया होगा वीडियो को आपको सब्सक्राइब लाइक कर देना चलिए फिर मिलाएंगे डिया विडियो में दीज़े इजा जोड़, ठाइंगे शमाज